नमस्कार दोस्तों स्वागात है आपका हमारी यूटूब चैनल गुरुजी का स्कुल में तो दोस्तों आज हम लेकर आए आपके लिए तेरे सितंबर 2021 के करेंट अफैस जो आपको आपके आसपास हो रहें गटना उसे अपकत कराएगा अगर आपको हमारी वीडियो अच्छी निलेप सिंग राए ने नेशनल फर्टिलाइजर्स लिमिटेड के अध्यक्ष और प्रबन निदेशक की रूप में पदभार समाला है एन एफ एल याने नेशनल फर्टिलाइजर्स लिमिटेड एक भारते राजी के स्वामेत वाला निगम है जो रसाइने कुरवरकों प्रिष्टरि फर्टर कार्य और कार्य कर्टा के पुर्णेटिती पर शद्धान जिली की रूप में गोशित किया है गोरी लंकेश पत्री का पिरकाशित करने वाली अनुबवी पत्रकार गोषि की 5 सितमबर 2017 को दो हमलवारों ने कूली मार कर हथ्या कर दी थी प्रिशिसिंग के दीन इसके द्वारा यूएस ओपन महिला फाइनल में ग्रेंड स्लिम जीता गया है तो इस क्या सही उत्तर है? इम्मा रादुकानू प्रिटेन की एम्मा रादुकानू यूएस ओपन महिला फाइनल में कनाड़ा की 19 वर्षिये लेला फनेडीस को हरा कर ग्रेंड स्लिम खिताब पर कमचा करने वाली पहली क्वाइलिफायर बनी है 44 साल में ग्रेंड स्लिम का ताज जीतने वाली ये पहली ब्रिटेस महिला थी प्रिशिसें के अचार किस राज्य में ब्रेस्ट मिल्क पंप बैंक खोला गया है? तो इसका सही उत्तर है पंजाब पंजाब के लुधियाना जिले प्रिशासर ने शिविल अस्पताल में मात्र एवं शिशू अस्पताल के परिसर में एक ब्रेस्ट मिल्क पंप बैंक खोला है ये पंजाब में इस तरह का पहला पैंक है जा नवजाथ शिशू और इस्तन पान कराने से समबंदित समस्या के समाधान के लिए किया गया है प्रिशे सक्या पांच उत्तर प्रिदे सरकार दारा के सिले में 22 इस्थलों को पवित्र तीर्थ इस्थल गोशित किया गया है मनुहरपूर, बैरागपुरा, राधा नगर, बद्री नगर, महाविध्या कॉलोनी और कृष्णा नगर हैं। प्रिश्च से क्या चेक किसके द्वारा फिल्म उध्योग के दैनिक वेतन भोगियों के लिए साथी कार्ड पहल शुरू की गई है। फिल्म निर्मादा आदिते चोपडा ने COVID-19 संकट के बीच हिंदी फिल्म उध्योग के दैनिक वेतन भोगियों और उनके परिवारों को समर्थन देने के लिए साथी कार्ड की पहल शुरू की है। प्रिशे सेंके असाथ अंतरास्य चारिटी दिवस कव मनाया जाता है। तो इसका सही उत्तर है 5 सितमबर मदर टेरेसा के पुन्यतिथी पर हर बर्ष 5 सितमबर को अंतरास्य चारिटी दिवस की रूप में मनाई जाती है। दलीतों के प्रिति समर्पर के लिए प्रसिद्व मदर टेरेजा का पास सितंबर 1997 को निधन हो गया था. प्रेशिसिंग्या आठ ए रूड लाइफ दाम मैं मेयर पुस्तक किसके द्वारा लिखी गई है? तो इसका सही उत्तर है वीर सांगवी. वीर सांगवी अपनी नई पुस्तक ए रूड लाइफ दाम मैं मेयर लेकर आए हैं, पुस्तक पैंग्वीन इंडिया द्वारा प्रकाशित की गई है. प्रेशिसिंग्या नौकिस के द्वारा भारत का पहला इंटरेक्टिव प्लेटफर्म लाँच किया गया है? तो इसका सही उत्तर है फोन पे वाल मार्ट के सौमेतुवाली डिजिटल बुक्तान फर्म फोन पे ने फोन पे पल्स लाँच किया है, यह देश में डिजिटल बुक्तान पर डेटा, अंतरदेस्टी और रुजानों के साथ भारत का पहला इंटरेक्टिव प्लेटफर्म है प्रिशी सिंग की अदस, सीमा सुरक्षा बल के नए महान इदिशक के रूप में किसे न्यूक्ट किया गया है, तो इसका सही उत्तर है पंकच कुमार सिंग 1988 बैच के IPS सदिकारी पंकच गुमार सिंग ने सीमा सुरक्षा बलके नए महानिदेशक की रूप में पदबार ग्रेहन किया है जबकि संजय अरुना ने भारत तिबबत सीमा पुलिस की कमाद शमाली है प्रिशिसन के ग्यारा हाल ही में किसके द्वारा वर्ड फोटोग्राफर आफ दा इयर का पुरुसकार जीता गया है तो इसका सही उत्तर है अलेजांद्रो प्रीटो Mexican photographer Alexandro Prito की US Mexico Sima की दीवार पर एक पक्षी की फोटो ने एक प्रतिश्टित फोटो प्रतियोगिता जीती है इस फोटो के लिए उन्हें World Photographer of the Year प्रतियोगिता का भवे पुरुसकार विजेता नामित किया गया था प्रिश्य संग्य अबारा किसके द्वारा पैरलंपिक में भारत का पहला तीरंदाजी पदक जीता गया है तो इसका सही उत्तर है हरविंदर सिंग हरविंदर सिंग ने पैरलंपिक में भारत का पहला तीरंदाजी पदक जीता है विश्व नमबर 23 अर्विंदर ने तीन शूट आफजीत प्राप्त की है प्रिशिसंग या तेरा किस देश द्वारा ग्रीन वीजा शुरू करने और गोल्डन वीजा की पात्रिता का विस्तार करने के लिए यूजना प्रारम की गई है तो इसका सही उत्तर है संयुक्त अरब अमीरात संयुक्त अरब अमीरात ग्रीन वीजा शुरू करने और गोल्डन वीजा के लिए पात्रिता का विस्तार करने के लिए तैयार है ग्रीन वीजा के तहट विदेशियों को एक नियुक्ता द्वारा प्रायुजित किये बिना संयुक्त अरब अमीरात में कारे करने की अनुमती होगी प्रिश्य सग्या 14 किस कंपनी द्वारा किसान E-Store लांच करने की गोशना की गई है तो इसका सही उत्तर है अमेजन अमेजन इंडिया ने किसान E-Store लांच करने की गोशना की है चोटे और मध्यम विवसायों द्वारा सूची बद में उत्पाद अमेजन इंडिया पर प्रतिस परदी कीमदों पर उपलब्ध होंगे प्रिशिश के अपंदर गिस राज़ी सरकार द्वारा वतन प्रेम योजना प्रानम की गई है तो इसका सही उत्तर है गुजरात गुजरात सरकार ने अपने वतन प्रेम योजना के तहट दिसम्बर 2022 तक अनिवासी गुजरातियों के साथ सहिंगत रूप से एक हजार करोड रुपे की जन कल्यानकारी योजनाओं को शुरू करने की योजना बनाई है दोस्तों आज के प्रिश्णों की शंकला हमारी यही समप्त होती है अगर आपको हमारी वीडियो अच्छी लगे तो इसे लाइक जरूर करें और साथ इसे अन्य लोगों को शेयर भी करें धन्यवाद